यदि आप भी टेंथ या ट्वेल्थ की बोर्ड एग्जाम 2025 में सम्मिलित होने जा रहे हैं तो अभी के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पांच टिप्स दूंगा कि आप स्टडी कर रहे हैं, आप जिस रूप में पढ़ाई करते आ रहे हैं उस रूप में आपको पढ़ाई करते रहना है, लेकिन अपने जो भी आप पढ़ाई कर रहे हैं उस क्रम में इस पांच टिप्स को अगर आप अपने पढ़ाई में अप्लाई कर देते हैं तो आसानी से आप नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट से ज्यादा स्कोर अपना होगा टेंथ और ट्वेल्थ की बोर्ड एग्जाम में टॉपर बनना, तो उसको आसानी से आप अचीव कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं पांच टिप्स कौन सा है, ध्यान से समझिएगा। पहला टिप्स है कि रिवीजन। ये सबसे जरूरी फैक्टर होता है कि रिवीजन आपको करते रहना है, क्योंकि आप जानते हैं आप जो भी पढ़ रहे हैं आपका सीधे इसका फाइनल बोर्ड एग्जाम एक साल बाद पड़ेगा। जो आप अभी पढ़ रहे हैं या पढ़ चुके हैं उसको उस समय तक याद रखना सबसे बड़ी चुनौती होती है। तो इसका एक ही शॉर्टकट तरीका है रिवीजन। अब रिवीजन कैसे करें सर, तो आप क्या कीजिए, जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए फिजिक्स का आप दूसरा पार्ट पढ़ रहे हैं या मैथ का दूसरा चैप्टर आप पढ़ने जा रहे हैं, तो आप जो भी अपना नोट्स या फेयर का कॉपी वगैरह रखे होंगे, तो जैसे तीसरा चैप्टर मुझे मान लीजिए आज याद करना है किसी भी सब्जेक्ट का, any subject, history, geography, physics, chemistry, bio, mix, कोई भी हमारा सब्जेक्ट है, उसका अगर मान लीजिए हमको तीसरा चैप्टर समझने के लिए याद करना है, तो हम क्या करेंगे कि हम सीधे नहीं कि अपने कॉपी में या बुक में निकालेंगे तीसरा चैप्टर याद करना शुरू कर देंगे, ऐसे अपने को नहीं करना है। आप शुरू से एक नंबर चैप्टर आप तो पहले से याद कर रही हैं तो उसको एक नजर में देखते चलिएगा मेन मेन पॉइंट, फिर दूसरे चैप्टर को आप देखते चलिएगा, फिर तब तीसरा याद करना है, फिर चौथा याद करना है, तो ऐसा ही एक एक चैप्टर पर के अंदाज में देखते गए, क्योंकि अपने को याद है, सिर्फ उसको याद दिलाना है माइंड को, अच्छा ये हमने याद किए हैं। दूसरा चैप्टर को पढ़ लिए, तीसरा चैप्टर को आप समझिए जब अंत होगा तब तक आप दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवें चैप्टर को कितना बारी पढ़ चुके होंगे। तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है, अपने पढ़ाई में आज से सम्मिलित कर लेना है रिवीजन, क्योंकि यही एक ऐसा फैक्टर है जो आपको टॉपर बनाएगा। आप जो भी अभी से पढ़े, पीछे से पढ़े, उसको वहां पर एग्जामिनेशन हॉल में याद दिलाएगा, आपको अच्छा से उत्तर लेकर आएंगे, आपको अच्छा अंक मिलेगा। और रिवीजन कैसे करना है तो मैंने बता दिया कि जो भी आप चैप्टर पढ़ने जा रहे हो उसके पहले जो भी आप याद किए हैं उसको एक बार देखते जाइए, तब अगला चैप्टर याद कीजिए। ये नहीं कि सीधे वो चैप्टर खोलकर और उसको याद करना या पढ़ना शुरू कर दिए। तो पहला इसको आपको अपने स्टडी में अप्लाई कर लेना है। दूसरा है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, ये तो काफी महत्वपूर्ण योगदान निभाएगा आपके तैयारी में। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर कहां से मिलेगा, तो आप किसी भी क्लास के छात्र आप जानते हैं आपका क्वेश्चन बैंक नाम से, जिसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का कलेक्शन रहता है, हर मार्केट में तमाम पब्लिकेशन का बुक है जो काफी कम प्राइस में मिल जाता है, वो तो आपके स्टडी टेबल पर, आपके स्टडी रूम में हमेशा होना ही चाहिए। जो भी आप चैप्टर पढ़ेंगे, किस चैप्टर से किस रूप में प्रश्न आपका आपके क्लास में पूछा जाता रहा है, ये आपको वही क्वेश्चन बैंक बताएगा। इसी लेवल के प्रश्न आपको पढ़ना है कि आप ये चैप्टर पढ़ लिए हैं तो क्या उससे जो प्रश्न पूछा गया तो वह बना पा रहे हैं कि नहीं। अगर बना पा रहे हैं तो समझिए जो पूछा जाएगा वो भी आप बना लेंगे। तो बस आपको साथ में क्वेश्चन बैंक पढ़ना है। क्वेश्चन बैंक कैसे पढ़ना है, तो जो भी चैप्टर पढ़िए उससे जितने प्रश्न ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव पूछे गए हैं, कम से कम 2020 से लेकर 2024 तक कम से कम उसके जितना पीछे आप जा सकते हो उतना और अच्छी बात है, लेकिन 20 से लेकर 24 तक जो भी एग्जाम में आपसे जो भी सब्जेक्ट का जो चैप्टर आप पढ़े उससे जितने प्रश्न आए हैं उसको जरूर सॉल्व करते चलिएगा। यही एक सामान्य विद्यार्थी से अलग हटकर आपको टॉपर के श्रेणी में शामिल कर देगा। तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का हमेशा रिवीजन करते रहना है।
नोट्स सबसे जरूरी है, नोट्स बनाना, याद रखेंगे। नोट्स मेकिंग जो है एक टॉपर विद्यार्थी के अंदर खूबी होना ही चाहिए। आप चाहे कहीं से भी नोट्स खरीद लें, कहीं से भी नोट्स लेकर आप पढ़ाई करें, बट आपको अपना नोट्स बनाना चाहिए, क्योंकि नोट्स बनाने से क्या होता है, एक तो आपका रिवीजन करते समय जैसे मैंने बताया आप आसानी से रिवीजन कर पाएंगे, और दूसरा कि आपके अंदर आप खुद से नोट्स बना रहे हैं तो आपके अंदर आंसर राइटिंग की कला विकसित हो रही है। आप आंसर राइटिंग सबसे जो जरूरी फैक्टर होता है, कभी हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे कि अच्छा उत्तर कैसे लिखते हैं, तो आंसर राइटिंग एक कला है, वो के अंदर विकसित कैसे होगा, तो आप नोट्स बनाएंगे, डेली प्रश्न का नोट्स में उत्तर लिखेंगे, जो आप पढ़ रहे हैं उसे नोट्स में समझ के लिखेंगे, इसे किस रूप में प्रश्न आ सकता है, जो भी याद किए उसको टू द पॉइंट नोट्स में लिखते हैं तो वो सब टू द पॉइंट उत्तर लिखने का आपको प्रैक्टिस होगा। तो इसलिए आपको खुद का नोट्स जरूर बनाना है। तो ये आपको क्लियर याद रखना है कि नोट्स मेकिंग काफी जरूरी है, खुद का नोट्स जरूर बनाइएगा। चलिए यहाँ पे चौथा सबसे महत्वपूर्ण है कि आपको अपने लैंग्वेज सब्जेक्ट, मतलब जो भी आपका भाषा विषय होगा, जैसे आप ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं तब आप हिंदी इंग्लिश लिए होंगे या हिंदी की जगह पर कोई अदर सब्जेक्ट लिए होंगे, आप टेंथ के विद्यार्थी तो आप हिंदी संस्कृत होगा या उर्दू नॉन हिंदी होगा। इस लैंग्वेज सब्जेक्ट को काफी विद्यार्थी इग्नोर कर देते हैं। जो भी आपका भाषा सब्जेक्ट है उसको इग्नोर मत कीजिए, चाहे आपका हिंदी संस्कृत है, हिंदी इंग्लिश है, जो भी आपका लैंग्वेज सब्जेक्ट है, उर्दू नॉन हिंदी है, इसको इग्नोर नहीं करना, क्योंकि यही सबसे स्कोरिंग सब्जेक्ट माना जाता है और यही ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको टॉपर के श्रेणी में पहुंचाएगा, क्योंकि ये पूरा आपका हंड्रेड मार्क्स का इसका एग्जाम होता है, इसमें कोई भी प्रैक्टिकल वगैरह नहीं होता है। और खास बात क्या है कि इसमें गलत करने की संभावना काफी कम है। कोई भी लैंग्वेज सब्जेक्ट का पेपर देखिएगा इस रूप में डिजाइन किया जाता है कि आप हर एक साल जो शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, क्योंकि उसमें आधा पोर्शन ग्रामर का रहेगा, जैसे इंग्लिश व्याकरण हो गया, हिंदी व्याकरण हो गया, तो सभी आप शुरू से पढ़ते आ रहे हैं, पत्र लिखना, लेख लिखना, संक्षेपण वगैरह करना, इससे प्रश्न आएगा, संधि वगैरह करना, समास करना, आप एक्टिव से पैसिव बनाना, ये शुरू से सीखते आ रहे हैं, तो उसमें गलत होने के चांसेस बहुत कम रहता है। कि लैंग्वेज सब्जेक्ट एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप थोड़ा थोड़ा समय डेली देते हैं तो ये आपके हर एक सब्जेक्ट से ज्यादा स्कोरिंग लिए साबित होगा। और इसमें दूसरा जो पार्ट रहता है वो बुक वाला रहता है कि बुक से प्रश्न आएगा। से भी आप जानते हैं, जैसे मान लीजिए फिजिक्स पढ़ना है, मैथ पढ़ना है, तो उसमें कॉन्सेप्ट होता है, कॉन्सेप्ट का यूज करके आप प्रश्न को सॉल्व करेंगे, हो सकता है मे बी आपका प्रश्न गलत भी हो जाए, बट इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है। बुक आप जो भी कहानी पढ़े, कविता पढ़े, किस लेखक का जन्म कब हुआ था, तो ये सभी चीज याद है तो टू द पॉइंट प्रश्न आएगा, आपको याद रहेगा, आप उसका जवाब देंगे। और इसका लिमिटेड सिलेबस रहता है और एक कहानी के माध्यम से सभी आप इसको याद भी रख सकते हैं कि इसमें सिर्फ कहानी कविता रहेगा, चाहे हिंदी हो, संस्कृत हो, इंग्लिश हो, उर्दू हो, नॉन हिंदी हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, तो इसको याद करना भी काफी आसान है। तो लैंग्वेज सब्जेक्ट काफी विद्यार्थी मैं देखता हूँ इग्नोर करके चलते हैं, तो इसको इग्नोर नहीं इग्नोर नहीं करना है। सभी सब्जेक्ट को जैसे आप बराबर समय दे रहे हैं तो इसको भी थोड़ा बहुत डे बाय डे इस पे भी आप प्रैक्टिस कीजिए, इस पे भी समय दीजिए। तो चौथा टिप्स आपको समझ में आ गया। पांचवा सबसे महत्वपूर्ण टिप्स है कि मैक्सिमम स्टडी, जितना हो सकता है उतना पढ़िए। घंटा गिनकर आपको पढ़ाई करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कहा गया है कि आप जिस समय नहीं पढ़ाई कर रहे होंगे उस समय आप ही के क्लास का कोई ना कोई विद्यार्थी पढ़ाई कर रहा होगा, और जिस दिन एग्जाम आप देंगे जब रिजल्ट आएगा तो आपसे ज्यादा अंक उसका आने जा रहा है। तो देखिए अब स्मार्ट स्टडी, आजकल स्मार्ट स्टडी नामक एक शब्द आप सुन रहे होंगे, या smart work. Smart study smart work क्या है, इसकी संकल्पना का विकास कैसे हुआ कि आप हार्ड वर्क तो आपको करना है, स्मार्ट वर्क का मतलब क्या होता है? स्मार्ट स्टडी का मतलब आपको हार्ड वर्क, हार्ड स्टडी करना है, मतलब ज्यादा आपको मेहनत करना है, पढ़ना है, उसके साथ साथ इन सभी टिप्स को अर्थात कि स्ट्रेटजी के साथ सही दिशा में आप पढ़ाई करें तो वही आपके लिए स्मार्ट वर्क है। तो स्मार्ट वर्क के लिए सबसे पहले जरूरी क्या है? हार्ड वर्क। तो आपको ये सब टिप्स तभी आपके लिए फायदेमंद होगा जब आप जितना आपके अंदर क्षमता है, क्योंकि अब बचे हुए अब क्योंकि कुछ मंथ ही गिने चुने आपके परीक्षा में शेष है, तो जितना आपके अंदर क्षमता है उतना आप पढ़ सकते हैं, जितना आपके पास समय है। यानी कि आज चार घंटा पढ़ लिए और मान लीजिए जैसे आप कोई विद्यार्थी है, रूटीन बनाकर या पढ़ाई करना, डेली छह घंटा पढ़ाई करें, चार घंटा पढ़ाई करें, और मान लीजिए कोई ऐसा दिन है जिसके जिस जिस दिन आपके पास काफी खाली समय है, तो यानी कि आपका रूटीन पूरा हो गया, उसके लिए आपको नहीं पढ़ना है, जितना आपसे हो सकता है उतना आपको पढ़ाई करना है। तो ये पांच टिप्स जो भी विद्यार्थी अपने स्टडी में सम्मिलित कर लेंगे, आप देखिएगा कितना शानदार आपकी तैयारी होगा और आपका आने वाला जो भी मैट्रिक इंटर बोर्ड एग्जाम 2025 है उस समय तक आपकी तैयारी शानदार हो जाएगा और एग्जाम में आप जाएंगे तो आपको किसी भी तरह की कठिनाई की सामना नहीं करना पड़ेगा। और अधिक जानकारी के लिए कौन सा क्लासेस कब आता है, आप चाहे Telegram channel यूज करते होंगे या Whtsapp Channel आपके पास, चाहे आप टेलीग्राम ऐप यूज करते होंगे तो Telegram channel, व्हाट्सएप यूज करते होंगे तो Whtsapp Channel, Instagram, Facebook, जो भी आप यूज करते हैं उस पर A r carrier point इस चैनल का नाम सर्च कीजिएगा, आपके सामने ऑफिशियल सभी link social media handle open हो जाएगा, उस पर आप ज्वाइन हो सकते हैं। सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पे सभी जरूरी आपके एग्जाम से संबंधित नोटिफिकेशन, इन सभी वीडियो का डायरेक्ट लिंक वहां पे भेजा जाता है। उम्मीद कर रहा हूं कि आप अपने स्टडी में ये पांच टिप्स जरूर अप्लाई करेंगे। उस तैयारी से संबंधित आपको जानकारी चाहिए, टाइम टेबल वगैरह से संबंधित, तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए और जिस रूप में मैंने बताया इस रूप में जरूर पढ़ाई कीजिएगा। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।